उसी समय राजकुमार राम और लक्षमन वहाँ आए, वे ऐसे सुन्दर हैं, मानो साक्षात मुनो हर्ता ही उनके सरीरों पर छा रही हो, सुन्दर सावला और गुरा उनका सरीर है, वे गुणों के समुन्दर चतुर और उत्तम वीर हैं, वे राजाओं के समाज में ऐसे सुसोबित हो रहे हैं, मानो तारागणों के बीस दो पूर्ण चंद्रमा हो, जिनकी जैसी भावना थी, प्रभू की मूर्ती उन्होंने वैसी ही देखी, महानरंधीर, राजलोग, स्रीरामचंद्र जी के रूप को ऐसा देख रहे हैं, मानो स्वयम, वीरस, शरीर धारन किये हुए हो, कुटिल राजा प्रभू को देख का डर गए, मानो बड़ी भ्यानक मूर्ती हो, छल से जो राक्षस वहां राजाओं के वेस में बैठे थे, उन्होंने प्रभू को परतक्ष काल के समान देखा, नगन निवासियों ने दोनों भाईयों को मनुष्यों के भूशन रूप और नेत्रों को सुख देने वाला देखा, इस त्रियां हिर्दे में हरसित होकर अपनी अपनी रुची के अनुसार उने देख रही हैं, मानो सरंगार रसी परम अन्पमूर्टी धायन के सुसोवित हो रहा हो, विद्वानों को प्रभू विराट रूप में दिखाई दिये, जि के बहुत से मुं, हाठ, पैर, नित और सिर हैं, जनक जी के सजाती कुटंबी प्रभू को किस तरह कैसे प्रियरूप में देख रहे हैं, जैसे सगे सजन्समंदी प्रियल लगते हैं, जनक समेत रानियां उन्हें अपने बच्चे के समान देख रही हैं उनकी प्रीती का वर् योगियों को वे सांत, सुद, सम और स्वत प्रकास परम्तत्व के रूप में दिखे हरी भक्तों ने दोनों भाईयों को सब सुखों के देने वाले इश्ट देव के समान देखा सीता जी जिस भाव से सिरी रामचंद्र जी को देख रही है वसने और सुक तो कहने में ही नहीं आता उसने और सुक का वे हिर्दय में अन्भो कर रही हैं पर वे भी उसे कहने ही सकती फिर कोई कभी उसे किस परकार कह सकता है इस परकार जिसका जैसा भाव था उसने कोसला धीस सिरी रामचंद्र जी को वैसा ही देखा सुन्दर सामले और गोरे सरीर वाले तता विश्व भर के नित्रों को चुराने वाले कोशला धीस के कुमार राज समाज में इस प्रकार सुसोबित हो रहे हैं दोनों मूर्तियां सौभाओं से ही बिना किसी बनाऊ सिंगार के मन को हरने वाली हैं करोणों काम देवों की उपमा भी उनके लिए तुच्छ हैं उनके सुन्दर मुक सरतपूर्मा के चंद्रमा की भी निंदा करने वाले उसे नीचा दिखाने वाले हैं और कमल के समान नेत्र मन को बहुत ही भाते हैं सुन्दर चित्वन सारे संसार के मन को हरने वाले काम देव के भी मन को हरने वाली है वहिर्दे को बहुत ही प्यारी लगती है पर उसका वर्णन नहीं किया जा सकता सुन्दर गाल है, कानों में चंचल जूमते हुए कुंडल है, ठोड़ी और अधर हूट, सुन्दर है, कोमलवानी है हसी चंद्रमा की केर्णों का त्रिस्कार करने वाली है, भौहें टेड़ी और नाइस का मनोहर है उंचे चोड़े ललाट पर तिलक जलक रहे हैं, डिप्त मान हो रहे हैं, काले घुंगराले, बालों को देखकर भौहरों की पंक्तियां भी लजा जाती हैं, पीली चौकोनी टोपियां, सिरों पर सुसोबित है, जिनके बीच बीच में फूलों की कलियां बनाई काड़ी हुई संग के समान सुन्दर, गोल गले में मनोहर तीन देखाए हैं, जो मानो तीनों लोकों की सुन्दरता की सीमा को बता रही हैं, एड़्दियों पर गज मुक्ताओं के सुन्दर कंठे और तुलसी की मालाएं सुसोबित हैं, उनके कंदे बैलों के कंदे की तरह उंचे तता और भुजाएं विशाल एवं बल की भंडार हैं, कमर में तरकस और पितांबर बांदे हैं, दाइने हाथों में बान और बाएं सुन्दर कंधों पर धनुस तता पीले यग्योपवित जने उसुसोबित है, नक से लेकर सिखा तक सब अंग सुन्दर है, उन पर महान सुबा अचाई हुई है, उन्हें देखकर सब लोग सुखी हुए, नेतर एक तक निमेज सुन्य है और तारे पुतलियां भी नहीं चलते, जनक जी दोनों भाईयों को देखकर हरसित हुए, तब उन्होंने जाकर मुनी के चर्ण कमल पकड़ लिये, विंती करके अपनी कता सुनाई और मुनी को सारी रंग भूमी यग्य साला दिखलाई, मुनी के साथ दोनों सरेश्ट राजकुमार जहां जहां जाते हैं, वहां वहां सब कोई आस्चर चकित हो देखने लगते हैं, सब ने राम जी को अपनी अपनी और ही मुक किये हुए देखा, परंतु इसका कुछ भी विशेश रहस्य कोई नहीं जान सका, मुनी ने राजा से कहा, रंग भूमी की रचना बड़ी सुन्दर है, विश्वा मित्र जैसे नीस प्रह विरक्त और ज्यानी मुनी से रचना की प्रसंसा सुनकर, राजा प्रसंद हुए और उन्हें बड़ा सुख मिला, सब मंचों से एक मंच अधिक सुन्दर, उज्वल और विशाल था, स्वैम राजा ने मुनी सहीद दोनों भाईयों को उस पर बठाया, प्रभू को देखकर सब राजा हिर्दे में ऐसे हार गए, निरा सेवम उच्सा हीन हो गए, जैसे पूर्ण चंद्रमा के उदय होने पर तारे प्रका विशास हीन हो जाते हैं, उनके तेज को देखकर सब के मन में ऐसा विश्वास हो गया, कि रामचंद्र जी ही धनुस को तोड़ेंगे, इसमें संदेह नहीं, इधर उनके रूप को देखकर सब के मन में यह निश्चे हो गया कि सिव जी के विशाल धनुस को जो संबव है न तोड़ सके, बिना तोड़े भी सीता जी, सिरी रामचंद्र जी के ही गले में जैमाल डालेंगी, अर्था दोनों तरह से ही हमारी हार होगी, और विशार रामचंद्र जी के हाथ रहेगी, यह सोच कर वे कहने लगे, हे भाई, ऐसा विचार कर, यस परताब पल और तेज धनुस तोड़ने पर भी विवा होना कठिन है, अर्थार सहज ही में हम जानकी को हाथ से जाने नहीं देंगे, फिर बिना तोड़े तो राजकुमारी को ब्या ही कौन सकता है, काल ही क्यों नहों, एक बार तो सीता के लिए उसे भी हम युद्ध में जीत लेंगे, यह घमंड की बात सुनकर दूसरे राजा जो धर्मात्मा हरी भक्त और से आने थे मुश्कराए, उन्हों ने कहा, राजाओं के गर्व दूर करके, जो धनुस किसी से नहीं तूट सकेगा, उसे तोड़कर सिरी रामचंदर जी सीता को व्याहेंगे, रही युद्ध की बात, सो, महराज दसरत के रण में, बाके पुत्रों को युद्ध में तो जीत ही कौन सकता है, गाल बजा कर वेर्थी मत करो, मन के लड़ों से भी कहीं भूक बुश्ती है, हमारी परम, पवित्र निश्क पट सीक को सुनकर सीता जी को अपने जी में साथ-साथ जग जन्नी समझो, उन्हें प आउसर बार-बार नहीं मिलेगा, सुन्दर सुख देने वाले और समस्त गुणो की रासी ये दुनों भाई, सिव जी के हिर्दे में बसने वाले हैं, सुएम सिव जी भी जिने सदा हिर्दे में शिपाए रखते हैं, वे तुम्हारे नेतनों के सामने आ गए हैं, समी पाई ह भगवत दर्सन रूप, अमरत के समंदर को छोड़ कर तुम, जग जन्नी जानकी को पत्नी रूप में पाने की दुरासा रूप मिथ्या, मिरक जल को देख कर दोड़ कर क्यों मरते हो, फिर भाई, जिसको जो अच्छा लगे वही जाकर करो, हमने तो सिरी राम चंदर जी के दर्सन करके आज जन्व लेने का फल पा लिया, जीवन और जन्व को सफल कर लिया, ऐसा कहकर अच्छे राजा प्रेम मगन होकर सिरी राम जी का अनपम रूप देखने लगे, मनुस्चियों की तो बात ही क्या, देवता लोग भी आकास से विमानों पर चड़े हुए दर्सन कर रहे हैं, और सुन्दर गान करते हुए फूल बरसा रहे हैं, तब सु अवसर जानकर जनक जी ने सीता जी को बुला भेजा, सब चतुर और सुन्दर सखियां, आदर पूरवक उन्हें लिवा चली, रूप और गुणों की खान जग जन्नी जान की जी की सोबा का वर्डन नहीं हो सकता, उनके लिए मुझे कावे की सब उपमाई तुछ लगती हैं, क्योंकि वे लोकिक इस्त्रियों के अंगों से उन्राग रखने वाली हैं, अर्थात वे जगत की इस्त्रियों के अंगों को दी जाती है, कावे की उपमाई सब तिर गुणात्मक माईक जगत से ल पहसासपत बनाना है सीता जी के वर्णियन में उनी उपमाओं को दे कर कौन कुकवी कहलाए और अप्यस का भागी बने अर्थार सीता जी के लिए उन उपमाओं का प्रियोग करना सूकवी के पत से चित होना और अपकिरती मोल लेना है कोई भी सूकवी ऐसी नादानी एवब उन्चित कारे नहीं करेगा यदि किसी इस्त्री के साथ सीता जी की तुलना की जाए तो जगत में ऐसी सुन्दर यूती है ही कहां जिसकी उपमाओं उन्हें दी जाए पिरत्री के इस्त्रियों की तो बात ही क्या देवताओं की इस्त्रियों को भी यदि देखा जाए तो हम का आदा ही अंग इस्त्री का है से इस आदा अंग पुरुस सिव जी का है काम देव की इस्त्री रती पती को बिना सरीर का अनंग जानकर बहुत दुखी रहती है और जिनके विश और मद्य जैसे समुद्र से उत्पन होने के नाते प्रिय भाई हैं उन लक्षमी के समान तो जा की जी को कहा ही कैसे जाए जिन लक्षमी जी की बात ऊपर कही गई है वे निकली थी खारे समुंदर से जिसको मतने के लिए भगवान ने आती करकर स्पीठ वाले कच्छप का रूप धारण किया रस्ती बनाई गई महान विजदर वाशुकी नाक की मतानी का कारे किया अतिसे सुबा की खान और अनपम सुंदरी कहते हैं उनको प्रगट करने में हेतू बने ये सब असुंदर एवं सभाविक ही कठोर उपकरन ऐसे उपकरनों से प्रगट हुई लक्षमी स्री जानकी जी की समता को कैसे पा सकती है हां इसके विप्रीत यदि छबी रूपी अम्रत का सम सुंदर हो परम रूप में कच्छप हो सोबा रूप रसी हो स्रंगार रस परवत हो और उस चबी के समुदर को स्वेम काम देव अपने ही करकमल से मतें इस परकार का सहियोग होने से जब सुंदर्ता और सुक की मूर लक्षमी उत्पन हो तो भी कवी लोग उसे बहुत के साथ सीता जी के समान कहेंगे जिस सुंदर्ता के समुदर को काम देव मतेगा वह सुंदर्ता भी प्राकरत लोकिक सुंदर्ता ही होगी क्योंकि काम देव स्वेम भी तिरगुण मै प्रकरती का ही विकार है अता उस सुंदर्ता को मत कर प्रकरत की हुई लक्षमी भी उप् जिस सुन्दर्ता से जानकी जी का दिव्याती दिव्य परम दिव्य विग्रय बना है वे सुन्दर्ता उप्रियुक सुन्दर्ता से भिन आप्रकर्त है वस्तुते लक्षमी जी का आप्रकर्त रूप भी यही है वे काम देव के मतने में नहीं आ सकती और वे जानकी जी का आते उनसे भिन नहीं और उपमा दी जाती है भिन वस्तू के साथ इसके अत्रिक जानकी जी प्रगट हुई हैं स्वयम अपनी महिमा से उन्हें प्रगट करने के लिए किसी भिन उपकरण की अपयक्शा नहीं है अर्थार सक्ती सक्ती मान से अबिन अदेत्व तत्व है अतेव अनुप में है यही गूर्दार्सनिक तद्भग से रोमनी कभी ने इस अभूतोप मालंकार के द्वारा बड़ी सुन्दरता से वेक्त किया है से यानि सक्या सीता जी को साथ लेकर मनोहर वानी से गीद गाती हुई चली सीता जी के नवल सरीर पर सुनदर साड़ी सु सोबित है जग जन्नी की महांचबी अतुल्नी है सबा भूचरन अपनी अपनी जगह पर सोबित हैं जिने सक्षियों ने अंग अंग में भली भांती सजा कर पहनाया है जब सीता जी ने रंग भूमी में पैर रखा तब उनका दिव्य रूप देखकर इस्त्री प्रुस सभी मोहित हो गए देवताओं ने हर्सी थोकर नगाडे बजाए और पुस्प बरसा कर अफसराइं गाने लगी सीता जी के करकमलों में जयमाला सुसोबित है सब राजा चकित होकर अचانक उनकी ओड़ देखने लगे सीता जी चगिचित से सिरी राम जी को देखने लगी तब सब राजा लोग मोह के वस्थ हो गए सीता जी ने मुनी के पास बेटे हुए दोनों भाईयों को देखा तो उनके नित्र अपना खजाना पाकलल चाकर वहीं सिरी राम जी में जा लगे इस्तिर हो गए परंतु गुर्जनों की लाल से तता बहुत बड़े समाज को देखकर सीता जी सक्चा गई वे सिरी राम चंद्र जी को हिर्दय में लाकर सक्षियों की ओड़ देखने लगी सिरी राम चंद्र जी का रूप और सीता जी की छबी देखकर इस्तिरी पुर्षों ने पलक मारना छोड़ दिया सब एक टक उन्ही को देखने लगे सभी अपने मन में सोचते हैं पर कहते सकुचाते हैं मन ही मन वे विधाता से विनय करते हैं हे विधाता जनक की मूरता को सिग्र हग लेजिए और हमारी ही ऐसी सुंदर बुद्धी उन्हें दीजिए कि जिससे बिना ही विचार कि राजा अपना प्रण छोड़ कर सीता जी का विवा राम जी से कर दें संसार उन्हें भला कहेगा क्योंकि ये बाद सब किसी को अच्छी लगती है हट करने से अंत में भी हिर्दय जलेगा सब लोग इसी लालसा में मगन हो रहे हैं कि जान की जी के योग्यवर्तो ये सावला ही है तब राजा जनक ने वंदी जनो भाटों को बुलाया वे विर्दावली वंस की कीरती गाते हुए चले आए राजा ने कहा जाकर मेरा प्रंड सब से कहो भाट चले उनके हिर्दय में कम आनंद न था भाटों ने सरेष्ट वचन कहा हे पिर्थ्वी की पालना करने वाले सब राजा गंड सुनिए हम अपनी भुजा उठा कर जनक जी का विशाल प्रंड कहते हैं राजाओं की भुजाओं का बल चंद्रमा है सीव जी का धनुस राहू है वे भारी है कठोर है या सब को विदित है बड़े भारी योद्धा रावन और वाना सुर्वी उस धनुस को देखकर गौँ से चुपके से चलते बने उसे उठाना तो दूर रहा छुने तक की हिम्मत न हुई उसी सिव जी के कठोर धनुस को आज इस राज समाज में जो भी तोड़ेगा तीनों लोकों की विजय के साथ ही उसको जान कीजी बिना किसी विचार के हट पूर्वक वरन करेंगी परन सुनकर सब राजा ललचा उठे जो वीरता के अभिमानी थे वे मन में बहुत ही तम-तमाए कमर कचकर उकला कर उठे और अपने इश्ट देवों को सिद्नवा कर चले वे तमक कर बड़े ताव से सिव जी के धनुस की ओर देखते हैं और फिर निगाज जमा कर उसे पकड़ते हैं करोणो भांती से जोड लगाते हैं पर वो उठता ही नहीं जिन राजाओं के मन में कुछ विवेक है वे तो धनुस के पास ही नहीं जाते वे मूर्ख राजा तमक कर किट-किटा कर धनुस को पकड़ते हैं परंतु जब नहीं उठता तो लजा कर चले जाते हैं मानो वीरों की भुजाओं का बलपा कर वे धनुस अधिक अधिक भारी होता जाता है तब दस अजार राजा एक ही बार धनुस को उठाने लगे तो भी वे उनके टाले नहीं टलता सिव जी का वे धनुस कैसे नहीं डिकता था जैसे कामी पुरूष के वचनों से सती का मन कभी चला एमान नहीं होता सब राजा उपहास के योग्य हो गए जैसे वैराग्य के बिना सन्यासी उपहास के योग्य हो जाता है कीर्ती, विजय, बड़ी वीर्ता इन सब को वे धनुस के हाथों बरबस हार कर चले गए राजा लोग हिर्दय से हार कर स्रीहिन हत्प्रभ हो गए और अपने अपने समाज में जा बैठे राजाओं को ऐस फल देखकर जनक अकुला उठे और ऐसे वचन बोले जो मानो क्रोत में सने हुए थे मैंने जो प्रंठाना था उसे सुनकर दीब दीब कहने को राजा आए देवता और देत्य भी मनुस्य का सरीर धारण करके आए तता और भी बहुत से रंधीर वीर आए प्रंठु धनुस को तोड़कर मनोहर कन्या बड़ी विजय और अत्यान सुन्दर कीर्ती को पाने वाला मानो ब्रह्मा ने किसी को रचा ही नहीं कईये यह लाब किसको अच्छा नहीं लगता प्रंठु किसी ने भी संकर जी का धनुस नहीं चड़ाया अरे भाई चड़ाना और तोड़ना तो दूर रहा कोई तिल भर भूमी भी छुड़ा न सका अब कोई वीर्ता का अभिमानी नाराज न हो मैंने जान लिया प्रत्वी वीरों से खाली हो गई अब आसा छोड़ कर अपने अपने घर जाओ ब्रह्मा ने सीता का विवा लिखा ही नहीं यदि प्रण छोड़ता हूं तो पुन्य जाता है इसलिए क्या करूं कन्या कुआरी ही रहे यदि मैं जानता कि प्रत्वी वीरों से सुन्य है तो प्रण करके उपहास का पात्र न बनता जनक के वचन सुनकर सभी इस्त्री पुरुस्त जानकी जी की और देख कर दुखी हुए परंतु लक्षमण जी तमतमा उठे उनकी भौहें टेडी हो गई होट फड़कने लगे और नेत्र कुरोथ से लाल हो गए स्री रगवीर जी के डर से कुछ कहतो सकते नहीं पर जनक के वचन उन्हें बांड से लगे जब न रह सके तब स्री राम चंद्र जी के चर्ण कमलों में सिर्नवाकर वे यथार्थ वचन बोले रगवनसियों में कोई भी जहां होता है उस समाज में ऐसे वचन कोई नहीं कहता जैसे अनुचीत वचन रगकल सीरोमनी सिरी राम जी को उपस्ति जानते हुए भी जनक जी ने कहे है हे सुर्य कुल रूपी कमल के सुर्य सुनिये मैं सवभाव ही से कहता हूँ कुछ अभिमान करके नहीं यदि आपकी आज्यां पाऊं तो मैं ब्रमांड को गेंद की तरह उठा लूँ और उसे कच्चे घड़े की तरह फोट डालूँ मैं सुमेरू परवत को मूली की तरह तोड़ सकता हूँ हे भगवन आपके परताप की महिमा से ये बेचारा पुराना धनुस तो कौन चीज है ऐसा जानकर हे नात आग्या हो तो कुछ खेल करूँ उसे भी देखिए धनुस को कमल की डंडी की तरह चड़ा कर उसे सो योजन तक दोड़ा लिए चला जाऊं हे नात आपके परताप के बल से धनुस को कुकर मुत्ते बरसाती छटे की तरह तोड़ दूँ यदि ऐसा ना करूँ तो परभू के चर्णों की सपत है फिर मैं धनुस और तरकस को कभी हाथ में भी न लूँगा जोहीं लक्षमर जी क्रोध भरे वचन बोले कि पिर्थ्वी डगमगा उठी और दिसाओं के हाथी काप गए सभी लोग और सब राजा डर गए सीता जी के हिर्दय में हर्च हुआ और जनक जी सक्चा गए गुरू विश्वा मित्र जी सिरी रगुनाज जी और सम्मुनी मन में प्रसंद हुए और बार पार पुलकित होने लगे सिरी राम चंदर जी ने इसारे से लक्षमन को मना किया और प्रेम सहीत अपने पास बैठा लिया विश्वा मित्र जी सुप समय जान कर रतंत प्रेम भदिवानी बोले हे राम उठो सिव जी का धनुस तोड़ू और हे तात जनक का संताप मिटाओ गुलू के वच्चन सुनकर सिरी राम जी ने चड़नों में सिर्नवाया उनके मन में न हर्स हुआ न विशात और वे अपनी एड़ खड़े होने की सांद से जवान सिंग को भी लजाते हुए सहस सौभाव से ही उठ खड़े हुए मंच रूपी उद्याचल पर रगुनात ची रूपी बाल सूर्य के उद्य होते ही सबसंत रूपी कमल खेलोठे और नेतर रूपी भौरे हर्सित हो गए राजाओं की आसा रूपी रात्री नश्ट हो गई उनके वच्चन रूपी तारों के समूं का चमकना बंध हो गया वे मौन हो गए अभिमानी राजा रूपी कमुद संक्चित हो गए और कप्ती राजा रूपी उल्लू छिप गए मुनी और देवता रूपी चकवे सोक रहित हो गए वे फूल बरसा कर अपनी सेवा प्रकट कर रहे हैं प्रेम सहित गुरू के चर्णों की वंधना करके सिरी रामचंद्र जी ने मुनियों से आग्या मांगी समध जगत के स्वामी सिरी रामजी सुंदर मतवाले से थाती की सी चाल से सोभाविक ही चले सिरी रामचंद्र जी के चलते ही नगर भर के सब इस्त्री पुरुष सुखी हो गए और उनके सरी रोमांत से भर गए उन्होंने पितर और देवताओं की वंदना करके अपने पुन्यों का इश्मन किया यदि हमारे पुन्यों का कुछ भी प्रभाव हो तो हे गणेश गुसाईं रामचंद्र जी सिव जी के धनुस को कमल की डंडी की भाती तोड़ डालें सिरी रामचंद्र जी को वातसल या प्रेम के साथ देखकर और सक्षियों को समीब बुलाकर सीता जी की मातासने वस विलखकर विलाब करती हुई सी ये वचन बोली हे सखी ये जो हमारे हितू कहलाते हैं वे भी सब तमासा देखने वाले हैं कोई भी इनके गुरू विस्वामित्र जी को समझा कर नहीं कहता कि ये राम जी बालक हैं इनके लिए ऐसा हट अच्छा नहीं जो धनुस रावन और बान जैसे जगत विजय वीरों के हिलाई नहीं सका उसे तोड़ने के लिए मुनि विस्वामित्र जी का राम जी को आज्या देना और राम जी का उसे तोड़ने के लिए चल देना रानी को हड़ जान पड़ा इसलिए वे कहने लगी कि गुरू विस्वा राजकुमार के हाथ में दे रहे हैं हंस के बच्चे भी कहीं मंदरांचल पहाड को उठा सकते हैं और तु कोई समझा कर कहे या नहीं राजा तो बड़े समझदार और ज्यानी है उन्हें तो गुरू को समझाने की चेश्टा करनी चाहिए थी प्रंतु मालूम होता है राजा का भी सारा सयाना पंसमात हो गया हे सक히 विधाता की गती कुछ जानने में नहीं आती यों कहकर राणी चुप हो रही तब एक चतुर राम जी के महत को जानने वाली सक히 को मलवानी से बोली हेरानी तेजवान को देखने में छोटा होने पर भी छोटा नहीं गिनना चाहिए कहां घड़े से उत्पन होने वाले छोटे से मुनी अगस्त्य और कहां समुंद्र किन्तु उन्होंने उसे सोख लिया जिसका सुयसारे संसार में छाया हुआ है सूर्य मंदल देखने में छोटा लगता है पर उसके उद्य होते ही तीने लोकों का अंदिकार भाग जाता है जिसके वस्में ब्रह्मा, विश्नु, सिव और सभी देवता हैं वे मंत्र अत्यंत छोटा होता है महान मत्वाले गजराज को छोटा सा अंकुस वस्में कर लेता है काम दियों ने फूलों का ही धनुस वान लेकर समस्त लोकों को अपने वस्में कर रखा है हे देवी, ऐसा जानकर संदे त्याग दीजिए, हे रानी सुनिए रामचंदर जी धनुस को अविश्य ही तोड़ेंगे सखी के वचन सुनकर रानी को स्री रामजी के सामर्थ के संबंद में विश्वास हो गया उनकी उदासी मिट गई और स्री रामजी के प्रति उनका प्रेम अत्यंत बढ़ गया उस समय स्री रामचंदर जी को देखकर सीता जी भैवीत हिर्दय से जिस तिस देवता से विंती कर रही है वे व्याकुल होकर मन ही मन मना रही है हे महिस भवानी मुझ पर प्रसंद हो ये मैंने आपकी जो सेवा की है उसे सुफल कीजिए और मुझ पर सने करके धनुस के भारीपन को हर लिजिए हे गणों के नायक वर देने वाले देवता गणेश जी मैंने आज ही के लिए तुम्हारी सेवा की थी बार बार मेरी विंती सुनकर धनुस का भारीपन बहुत ही कम कर दीजिए सिरी रगनाज जी की और देख देखकर सीता जी धीरस धर्कर देवताओं को मना रही है उनके नेत्रों में प्रेइम के आँसु भरे हैं और सरीर में रोमां चो रहा है अच्छे तरह नेत भर कर सिरी राम जी की सुबा देखकर फिर पिता के प्रणकाइस मन करके सीता जी का मन छुब धो उठा वे मन ही मन कहने लगी अहो पिता जी ने बड़ा ही कटिन हठाना है वे लाभानी कुछ भी नहीं समझ रहे हैं मंत्री डर रहे हैं इसलिए कोई उन्हें सीख भी नहीं देता पंटों की सभा में ये बड़ा अनुचित हो रहा है कहां तो वद्र से भी बढ़कर कटोर धनुस और कहां ये कॉमल सरीर किसोर स्याम सुन्दत हे विदाता मैं हिर्दे में किस तरह धिरस धरूं सिरस के फूल के कंड से कहीं हीरा छेदा जाता है सारी सभा की बुद्धी भोली बावली हो गई है अता हे सिव जी के धनुस अब तो मुझे तुम्हारा ही आसरा है तुम अपनी जड़ता लोगों पर डाल कर सिरी रगनाद जी के सुकुमार सरीर को देखकर उतने ही हलके हो जाओ इस परकार सीता जी के मन में बड़ा ही संताप हो रहा है निमेश का एक लव अंस भी सो युगों के समान बीत रहा है परभु सिरी राम चंदर जी को देखकर फिर पृत्वी की ओर देखती हुई सीता जी के चंचल नेत्र इस परकार सो भित हो रहे हैं मानुचंदर मंडल रूपी डोल में कामदेव की दो मचलियाँ खेल रही हो सीता जी की वाणी रूपी भरमरी को उनके मुख रूपी कमल ने रोक रखा है लाज रूपी रात्री को देखकर व्यप्रकट नहीं हो रही है नेत्रों का जलनेत्रों के कोने कोई में ही रह जाता है जैसे बड़े भारी कंजूज का सोना कोने में ही गड़ा रह जाता है अपनी बड़ी हुई व्यकुलता जानकर सीता जी सक्चा गई और धीरस धरकर हिर्दय में विष्वास ले आई कि यदि तन मन और वचन से मेरा प्रण सच्चा है और स्री रगुनाद जी के चर्ण कमलों में मेरा चित वास्तों में अनुरुक्त है तो सब के हिर्दे में निवाज करने वाले भगवान मुझे रगु स्रेश्ट स्री राम चंदर जी की दासी अवस्य बनाएंगे जिसका जिस पर सच्चा सने होता है वह उसे मिलता ही है इसमें कुछ भी संदे नहीं है प्रबू की ओर देखकर सीता जी ने सरीर के दौला प्रेम ठान लिया अर्थार्त या निश्चे कर लिया कि ये सरीर इनी का होकर रहेगा या रहेगा ही नहीं किरपा निधान सिरीराम जी सब जान गए उन्होंने सीता जी को देखकर धनुस की ओर कैसे ताका जैसे गरून जी छोटे से साप की ओर देखते हैं इधर जब लक्षमन जी ने देखा कि रकुलमनी सिरी रामचंद्र जी ने सिव जी के धनुस की ओर ताका है तो वे सरीर से पुलकित हो ब्रमान को चंडलों से दबा कर निमन लिखित वचन बोले हे दिकजों हे कचप हे सेज हे वारा धीरस धर कर पृत्वी को ठामे रहो जिसमें यह हिलने न पावे सिरी रामचंद्र जी सिव जी के धनुस को तोड़ना चाहते हैं मेरी आग्या सुनकर सब सावधान हो जाओ सिरी रामचंद्र जी जब धनुस के समी पाए तब सब इस्तरी पृत्वों ने देवताओं और पुन्यों को मनाया सबका संदे और अज्यान नीच राजाओं का अभिमान परसु रामचंद्र जी के घर्व की गुरूता देवता और स्रेष्ट मुन्यों की कातरता भै सीता जी का सोच, जनक का पच्चाताप और रानियों के दारुन दुख का दावानल ये सब सिरी जी के धनुस रूपी बड़े जहाज को पाकर समाज बनाकर उस पर जा चड़े ये सिरी रामचंद्र जी की भुजाओं के बलरूपिया पार समुन्दर के पार जाना चाहते हैं परंतु कोई के वट नहीं है सिरी रामचंद्र जी ने सब लोगों की ओर देखा और उन्हें चित्र में लिखे हुए से देखकर फिर किर्पाधाम स्रीराम जी ने सीता जी की ओर देखा और उन्हें विसेश व्याकुल जाना उन्होंने जानकी जी को बहुती विकल देखा उनका एक एक च्छंड कल्प के समान बीत रहा था यदि प्यासा आदमी पानी के बिना स्री छोड़ दे तो उसके मर जाने पर अमरित का तलाब भी क्या करेगा सारी खेती के सूख जाने पर वर्षा किस काम की समय बीच जाने पर फिर पस्ताने से क्यालाब जी मैं ऐसा समझ कर स्री राम जी ने जानकी जी की ओर देखा और उनका विशेश प्रेम लगकर वेपुलकित हो गए मन ही मन उन्होंने गुरू को परणाम किया और बड़ी फुर्ती से धनुस को उठा लिया जब उसे हाथ में लिया तब वे धनुस बिजली की तरह चमका और फिराकास में मंडल जैसा मंडला कार हो गया लेते चढ़ाते और जोर से खींचते हुए किसी ने नहीं लखा अर्थार्थ ये तीनों काम इतनी फुर्ती से हुए कि धनुस को कब उठाया कब चढ़ाया और कब खींचा इसका किसी को पता नहीं लगा सबने स्रीराम जी को धनुस खींचे खड़े देखा उसी छण स्रीराम जी ने धनुस को बिज से तोड़ डाला भेंकर कठोर धोनी से सब लोग भर गए घोर कठोर सब से सब लोग भर गए सूरी के घोडे मार्ग छोड़ कर चलने लगे दिगच गारने लगे धर्ती डोलने लगी सेस वाराह और कच्छप कल मला उठे देवता राक्षस और मुनी कानों पर हाथ रख कर सब व्याकुल होकर विचारने लगे तुलसी दास जी कहते हैं जब सब को निश्चय हो गया कि स्री राम जी ने धनुस को तोड़ डाला तब सब स्री राम चंद्र जी की जय बोलने लगे सिव जी का धनुस जहाज है और स्री राम चंद्र जी की भुजाओं का बल समुन्द्र है धनुष तूटने से वह सारा समाज डूब गया जो मोवस पहले इस जाज पर चड़ा था जिसका वर्णनू पर आया है प्रभू ने धनुष के दोनों टुकडे पिर्थ्वी पर डाल दिये यह देख कर सब लोग सुखी हुए विश्वा मित रूपी पवित्र समुंदर में जिसमें प्रेम रूपी सुंदर अथा जल भरा है राम रूपी पूर्चंदर को देख कर पुलकावली रूपी भारी लहरें बढ़ने लगी आकास में बड़े जोड से नगाडे बजने लगे और देवांगना एगान करके नाचने लगी ब्रह्मा आदी देवता सिद और मुनिस्वर लोग प्रभू की प्रसंसा कर रहे हैं और आसिरवात दे रहे हैं वे रंग बिरंगे फूल और मालाएं बरसा रहे हैं किनर लोग रसीले गीत का रहे हैं सारे ब्रहमांड में जय जय कार की धोनी चा गई जिसमें धनुस तूटने की धोनी जान ही नहीं पड़ती जहां तां इस्त्री पुरुष पसंद होकर कह रहे हैं कि स्री राम चंदर जी ने सिव जी के भारी धन उसको तोड़ डाला धीर बुद्धी वाले भाट, मागद और सूत लोग विर्दावली कीर्ती का बखान कर रहे हैं सब लोग घोडे हाथी, धन, मनी और वस्त निचावर कर रहे हैं जांज, मिर्दंग, संग, सहनाई, भेरी, ढोल और सुहाउने नगाडे आदी बहुत परकार के सुंदर बाजे बज रहे हैं जहां तहां यूतियां मंगल गीत गा रही हैं सक्यों सहित रानी अत्यं थर्चित होई, मानो सूकते हुए धान पर पानी पढ़ गया हो, जनक जी ने सोस त्याक कर सुक प्रात्प किया, मानो तेरते तेरते थके हुए पुरुष्णे था पाली हो धनुष तूट जाने पर राजा लोग ऐसे स्रीहीन निस्तेज हो गए, जैसे दिन में दीपक की सोबा जाती रहती है, सीता जी का सुक किस प्रकार वर्णन किया जाए, जैसे चात की स्वाती का जलपा गई हो स्रीराम जी को लक्ष्मण जी किस प्रकार देख रहे हैं, जैसे चंद्रमा को चकोर का बच्चा देख रहा हो, तब सतनन जी ने आग्यांदी और सीता जी ने स्रीराम जी के पास गमन किया साथ में सुन्दर चतुर सक्या मंगला चार के गीतगा रही है सीता जी बालहंसनी की चाल से चली उनके अंगों में अपार सोबा है सक्यों के बीच में सीता जी कैसी सोबित हो रही है जैसे बहुत सी छबियों के बीच में महाचवी हो करकमल में सुंदर जैमाला है जिसमें विष्वीज जय की सोबा च्षाई हुई है सीता जी के सरीद में संकोच है पर मन में परमुष्वा है उनका ये गुप्त प्रेम किसी को जान नहीं पड़ रहा है समीब जाकर सिरी राम जी की सोबा देखकर राजकुमारी सीता जी चित्र में लिखी सी रह गई चतुर सखी ने यह दसा देख कर समझा कर कहा सुहावनी जै माला पहनाओ यह सुनकर सीता जी ने दोनों हातों से माला उठाई पर प्रेम के विवस होने से पहनाई नहीं जाती उस समय उनके हाथ ऐसे सुसोबित हो रहे हैं मानो डंडियों सही दो कमल चंद्रमा को डरते हुए जै माला दे रहे हो इस छवी को देख कर सखियां गाने लगी तब सीता जी ने सिरी राम जी के गले में जै माला पहना दी सिरी रगुनाज जी के हिर्दय पर जै माला देख कर देवता फूल बरसाने लगे समस्त राजागन इस परकार सकुचा गए मानो सूरी को देख कर कुमुदों का समू सिकुड गया हो नगर और आकास में बाजे बजने लगे दुष्ट लोग उदास हो गए और सज्जन लोग सब परसंद हो गए देवता किन्र मनुष्य नाग और मुनिस्वर जै जै कार करके आसिरवात दे रहे हैं देवताओं की स्त्रिया नास्ति गाती हैं बार बार हातों से पुस्पों की अंजलिया छूट रही हैं जहां तहां ब्रामनवेद ध्वनी कर रहे हैं और भाटलोग विर्दावली कुलकेर्ती बकान कर रहे हैं पिर्त्वी पताल और स्वग तीनों लोकों में यस फैल गया कि स्री रामचंद्र जी ने धनुस तोड़ दिया और सीता जी को वरंड कर लिया नगर के नर्णारी आरती कर रहे हैं और अपनी पुझी हैसियत को भुला कर सामर्थ से बहुत अधिक निछावर कर रहे हैं सिरी सीता राम जी की जोड़ी ऐसी सुसोबित हो रही है मानो सुंदर्ता और सिंगार रस एकत्र हो गए हूँ सक्षिया कहए है सीते स्वामी के चरण छुओ किन्तु सीता जी अत्यंत भैवित हुई उनके चरण नहीं चूती घौतम जी की स्थिया अहल्या की गती का इश्मन करके सीता जी सिरी राम जी के चरण लो को हाथों से इस परस नहीं कर रही है सीता जी की अलोग एक प्रिती जानकर रग कुलमणी सिरी राम चंद्र जी मन में हसे जै सिरी राम